सो गुड मॉर्निंग गाइस, और आपके Crack Exam चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में 31 जुलाई के इंपॉर्टेंट Current Affairs को हम लोग कवर करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न क्या है, हाल ही में मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदल करके क्या कर दिया गया है? तो आंसर होगा शिक्षा मंत्रालय। और ये जो नाम में परिवर्तन हुआ है ये नई शिक्षा नीति यानी कि नई एजुकेशन पॉलिसी की एक प्रमुख सिफारिश थी। एक्चुअली में शुरुआत में इसका नाम शिक्षा मंत्रालय ही था, लेकिन 1985 में जो हमारे पूर्व प्रधानमंत्री थे राजीव गांधी, उनके समय इसका नाम बदल करके मानव संसाधन विकास मंत्रालय कर दिया गया था। और मैं आपको बता दूं, अभी कैबिनेट ने नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को भी मंजूरी दे दी है। अच्छा, मान लो अगर एग्जाम में आप लोगों से पूछा जाए कि नई शिक्षा नीति के लिए कितनी समितियां बनी थी, तो फिर आप आंसर करना दो। एक तो बनी थी टी एस आर सुब्रमण्यम समिति और एक बनी थी कस्तूरी रंगन समिति। और नाम चेंज से कल भी हमने एक प्रश्न पढ़ा था, लखनऊ में एक सड़क और एक चौक का नाम लालजी दास टंडन के नाम पे रखा गया है, तो वो भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर है, हाल ही में एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के अध्यक्ष यानी कि प्रेसिडेंट के रूप में किसे चुना गया है? तो आंसर होगा जिन लिकन को। एक्चुअली में जिन लिकन ये अभी तक एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के अध्यक्ष ही थे, पर अभी एक बार फिर से इन्हें दूसरे कार्यकाल के लिए भी चुन लिया गया है। और इनका जो दूसरा कार्यकाल 5 साल का कार्यकाल शुरू होगा वो 16 जनवरी 2021 से शुरू होगा। तो इनका नाम याद रखना, ए आई आई बी के अध्यक्ष का नाम क्या है? जिन लिकन है। बाकी कार्मेन रेनहार्ट ये वर्ल्ड बैंक की चीफ इकोनॉमिस्ट बनी थी। मार्कोस ट्रायजो ये न्यू डेवलपमेंट बैंक के अगले अध्यक्ष चुने गए। और थियरी डेलापोर्ट ये विप्रो के एम डी सी ई ओ बने हैं। बाकी ए आई आई बी की बात करेंगे तो हेडक्वार्टर बीजिंग चाइना में है और अध्यक्ष तो यही हैं जिन लिकन। बढ़ते हैं आगे। फिर है, हाल ही में किसे पेटीएम मनी के सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? तो आंसर होगा वरुण श्रीधर को। तो अभी वरुण श्रीधर को पेटीएम मनी का सीईओ बनाया गया है, तो इनका नाम याद रखना वरुण श्रीधर। बाकी राजेश भूषण, अभी आपको याद होगा स्वास्थ्य मंत्रालय में नए सचिव बने, सेक्रेटरी बने। और Partha Pratim Sen Gupta Indian Overseas Bank के नए एमडी सीईओ बने थे। बाकी रमेश बाबू ये करूर वैश्य बैंक के एमडी सीईओ बने। वैसे पेटीएम की अगर बात करेंगे तो 2010 में स्थापना हुई थी, इसका हेडक्वार्टर आपको नोएडा में मिलेगा और इसके जो फाउंडर हैं उनका नाम है विजय शेखर शर्मा। और पेटीएम की जो पेरेंट कंपनी है, क्या नाम है उसका? 197 कम्युनिकेशन। बढ़ते हैं आगे। और गाइज अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसे लाइक करते हुए चलना। देखिए आप लोगों ने अभी लाइक किया है या नहीं किया है, नहीं किया है तो अभी इसको लाइक कर दीजिए, लास्ट तक आप लोग भूल जाओगे मैं कह रहा हूँ। और हाँ, इसे शेयर भी जरूर कर देना अपने दोस्तों के साथ में। और अगर आप में से कोई स्टूडेंट इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहा है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के बाद में पास में बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आगे के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें, ताकि आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। बेल आइकन को प्रेस करना जरूरी है। चलिए बढ़ते हैं आगे।
फिर है हाल ही में सोमालिया के कार्यवाहक प्रधानमंत्री यानी कि एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर आप बोल सकते हैं, तो किसे नियुक्त किया गया सोमालिया के कार्यवाहक प्रधानमंत्री के रूप में? तो आंसर होगा मेहदी मोहम्मद गुलेद को। तो ये सोमालिया के अभी तक डेप्यूटी पीएम थे मेहदी मोहम्मद गुलेद, जिन्हें अभी राष्ट्रपति मोहम्मद अब्दुल्लाही फरमाजो ने सोमालिया के कार्यवाहक प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त कर दिया है। और ये जो नियुक्ति है इनकी, ये पिछली सरकार के जो प्रमुख थे हसन अली खेरे, उनके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव के बाद हुई है। इसके अलावा राष्ट्रपति एक महीने के भीतर नया प्रधानमंत्री नियुक्त कर देंगे, तब तक मेहदी मोहम्मद गुलेद ये कार्यवाहक प्रधानमंत्री के रूप में काम संभालेंगे। बाकी हिचेम मचीची के बारे में हमने कल ही पढ़ा था, ट्यूनिशिया के नए प्रधानमंत्री बने, और कुबाट बेक बोरोनोव ये किर्गिस्तान के नए प्रधानमंत्री बने थे, और मुस्तफ़ा अल कदीमी ये इराक के नए प्रधानमंत्री बने। अब बात सोमालिया की है तो ये रहा मैप में सोमालिया, ईस्ट अफ्रीकन कंट्री है ये सोमालिया। कैपिटल मोगाडिशु है, करेंसी है सोमाली शिलिंग। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में सीवर मेन होल की सफाई करने के लिए रोबोट का इस्तेमाल करने वाला पूर्वोत्तर क्षेत्र का पहला शहर कौन सा बन गया है? तो आंसर होगा गुवाहाटी। तो आपको याद होगा पिछले साल हम लोगों ने पढ़ा था, केरल की एक स्टार्टअप कंपनी है जेन रोबोटिक इनोवेशन, और इसी ने दुनिया में अपनी तरह का पहला ऐसा रोबोट बनाया था जो मेन होल, जो गटर वगैरह होते हैं, उनकी सफाई कर सके, ताकि किसी सफाई कर्मचारी को गटर वगैरह के अंदर न जाना पड़े। और इस रोबोट का नाम क्या रखा था? बैंडीकूट नाम रखा था। तो अब असम का गुवाहाटी पूरे पूर्वोत्तर क्षेत्र का पहला शहर बन गया है इसे यूज करने वाला, और भारत का तीसरा शहर बन गया। पहला गुरुग्राम था, दूसरा था कोयम्बटूर और तीसरा अब ये गुवाहाटी। अब बात असम की है तो ये रहा मैप में असम, कैपिटल इसकी दिसपुर है, मुख्यमंत्री है सर्बानंदा सोनोवाल, गवर्नर हैं जगदीश मुखी, और यहाँ के चीफ जस्टिस का नाम है अजय लांबा। असम में एक बहुत फेमस मेला आयोजित किया जाता है, अंबुबाची मेला, असम के कामाख्या मंदिर में लगता है ये, लेकिन इस बार इसे रद्द करना पड़ा कोविड नाइन्टीन के कारण। एक बिहू महोत्सव भी याद रखो। और असम से दो इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बताता हूँ। एक तो असम में आपको मिलेगा देहिंग पटकाई वन्य जीव अभ्यारण्य वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जिसे अपग्रेड किया जाएगा नेशनल पार्क में। उसके अलावा यहाँ पे आपको मिलेगा पोबो रिजर्व फॉरेस्ट, आरक्षित वन, जिसे अपग्रेड किया जाएगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में। तो ये दोनों आप मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना। इसके अलावा आपको असम में मिलेगा काजीरंगा नेशनल पार्क, लेकिन अभी ये न्यूज में क्यों रहा था? क्योंकि भारत का एकमात्र गोल्डन बाघ यानी कि गोल्डन टाइगर यहीं पे देखा गया था। और असम ने अभी धन्वंतरी योजना, भ्रमण सारथी योजना, प्रज्ञान भारती योजना, ये सब शुरू की है, तो ये याद रखना। बढ़ते हैं आगे।
फिर है हाल ही में मानव तस्करी के विरुद्ध विश्व दिवस यानी कि day against trafficking in person ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 30 जुलाई को। तो मानव तस्करी के विरुद्ध जागरूकता और पीड़ित व्यक्तियों के अधिकारों की रक्षा के लिए 30 जुलाई को मानव तस्करी के विरुद्ध विश्व दिवस के रूप में मनाया जाता है। और इस बार इसकी थीम क्या रही? Committed to the cause, working on the front line to end human trafficking. अब बात इंपॉर्टेंट डेज की है और ये आपका जुलाई का लास्ट इंपॉर्टेंट डे था। अब जुलाई में जो भी हमने डे मनाए, मैं एक बार फिर से आपको रिवाइज करवा देता हूं, अगर आपको याद है तो मेरे साथ साथ बोलना। देखो 1 जुलाई को 3 डे हमने मनाए थे, नेशनल डॉक्टर्स डे, राष्ट्रीय डाक कर्मचारी दिवस और नेशनल चार्टर्ड अकाउंट्स डे। 2 जुलाई को वर्ल्ड स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट डे मनाया। 4 जुलाई को इंटरनेशनल डे ऑफ कोऑपरेटिव यानी कि सहकारिता दिवस मनाया। 11 जुलाई, ये जुलाई का सबसे इंपॉर्टेंट डे है, विश्व जनसंख्या दिवस, वर्ल्ड पॉपुलेशन डे। 12 जुलाई को विश्व मलाला दिवस मनाया। 15 जुलाई को विश्व युवा कौशल दिवस, वर्ल्ड यूथ स्किल डे मनाया। फिर 17 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस मनाया, डे ऑफ इंटरनेशनल जस्टिस। 18 जुलाई को नेल्सन मंडेला डे मनाया। 20 जुलाई को वर्ल्ड चेस डे मनाया। फिर 23 जुलाई को राष्ट्रीय प्रसारण दिवस, नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे मनाया। 25 जुलाई को वर्ल्ड आईवीएफ डे मनाया। फिर 28 जुलाई को वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे मनाया और 28 जुलाई को ही विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस, वर्ल्ड नेचर कंजर्वेशन डे मनाया। और 29 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस हम लोगों ने मनाया था, इंटरनेशनल टाइगर डे। तो ये आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में किसे यूनाइटेड नेशन और इंटरनेशनल कॉन्फेडरेशन ऑफ एनजीओ ने कर्मवीर चक्र से सम्मानित किया? तो आंसर होगा सुनील वाईडीवीएसएस को। तो एसएस Motivation के संस्थापक हैं ये सुनील वाईडीवीएसएस और इनको अभी यूनाइटेड नेशन और इंटरनेशनल कॉन्फेडरेशन ऑफ एनजीओ ने ग्लोबल फेलोशिप अवार्ड के रूप में स्थापित कर्मवीर चक्र अवार्ड से सम्मानित किया है। ये एक मोटिवेटर है जो लोगों को मोटिवेट करने का काम करते हैं और ये जो कर्मवीर चक्र है ये उन लोगों को दिया जाने वाला एक वैश्विक पुरस्कार है जो साहस दिखाते हुए, परिवर्तन की पहल करते हुए समाज में योगदान करते हैं। और ये जो पुरस्कार है ये जो पूर्व राष्ट्रपति थे हमारे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, उनके लिए सम्मान का एक प्रतीक है। बाकी अर्चना सोरेंग के बारे में हम लोगों ने कल ही पढ़ा था। क्लाइमेट चेंज पर यूनाइटेड नेशन के युवा एडवाइजरी ग्रुप के लिए इन्हें चुना गया था। कला नारायण स्वामी की बात करेंगे, भारतीय मूल की नर्स हैं और इनको कोविड 19 सेवाओं के लिए सिंगापुर के राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और प्रोफेसर अशोक सानी की बात करें तो पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने लाइफ टाइम उत्कृष्टता पुरस्कार से इनको सम्मानित किया था। तो ये नाम भी आपको याद रखने हैं। बढ़ते हैं आगे।
फिर है, हाल ही में भारतीय मूल के उस लेखक का नाम आपको बताना है जिसकी पुस्तक बर्न्ट शुगर को 2020 बुकर पुरस्कार की सूची में शामिल किया गया। तो आंसर होगा अवनी दोषी को। तो दुबई में रहने वाली भारतीय मूल की लेखिका है ये अवनी दोषी, जिनको 13 लेखकों के साथ 2020 के बुकर पुरस्कार के लिए सूची में शामिल किया गया। अब ये पुरस्कार किसे मिलेगा इसकी घोषणा तो नवंबर में होगी। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछ लूं कि 2019 का बुकर पुरस्कार किसको मिला था, अच्छा किसको मिला था उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये हो जाता है आ, कितने लोगों को मिला था, क्योंकि वैसे तो ये हर साल एक व्यक्ति को दिया जाता है, लेकिन इस बार रूल को तोड़ करके दो लोगों को दिया गया था। एक मिला था मार्गरेट एटवुड को उनकी बुक द टेस्टामेंट्स के लिए, और एक मिला था बर्नरडाइन एवरेस्टो को उनकी बुक गर्ल वुमेन अदर के लिए। और इनका नाम इसलिए और भी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये पहली अश्वेत महिला रही थी ये बुकर पुरस्कार जीतने वाली। अच्छा, कई बार स्टूडेंट्स को ये भी कंफ्यूजन हो जाता है, ये तो हो गया बुकर पुरस्कार, एक मेन बुकर पुरस्कार भी होता है, और ये लास्ट ईयर मिला था मेन बुकर पुरस्कार ओमान की जोखा अलार्थी को उनकी बुक द सेलेस्टियल बॉडीज के लिए, और ये अरब भाषा की पहली लेखिका बनी थी ये पुरस्कार जीतने वाली। तो ये सारे नाम जो मैंने बोले अभी ये सारे इंपॉर्टेंट है, और ये सारे नाम वैसे आपने सुने हुए होंगे और याद होंगे अगर डेली आप लोग Current Affairs पढ़ते होंगे तो। बाकी अगर हम एस हुसैन जीदी की बात करेंगे तो इन्होंने एक बुक लिखी है द एंड गेम नाम से, और बलदेव सिंह की बात करेंगे तो इन्होंने सूरज कदे मर्दा नहीं नाम की बुक लिखी है, और सुब्रमण्यम जयशंकर जो कि विदेश मंत्री हैं हमारे, इन्होंने कौन सी बुक लिखी है? The India way strategies for uncertain world. बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में कोविड 19 का मुकाबला करने के लिए किसने भारत को तीन मिलियन डॉलर के अनुदान को मंजूरी दी है? तो आंसर होगा एशियन डेवलपमेंट बैंक। तो अभी एशियन डेवलपमेंट बैंक ने कोविड 19 महामारी का मुकाबला करने के लिए भारत सरकार को तीन मिलियन डॉलर यानी कि लगभग होते हैं ये 22 करोड़ रुपए के आसपास, तो इतना अनुदान देने की मंजूरी कर दी है। अनुदान मतलब ग्रांट, और जब भी ग्रांट दिया जाता है तो वो एक लोन नहीं है, वो आपको एक मदद दी जा रही है। लोन तो आपको चुकाना पड़ेगा, ग्रांट आपको चुकाने की जरूरत नहीं है। एक मदद आप समझ लो या एक दान आप समझ लो, उस तरह से। और ये जो अनुदान है ये एशियन डेवलपमेंट बैंक अपने एशिया पैसिफिक आपदा प्रतिक्रिया के कोष से उपलब्ध करवाएगा। बाकी एशियन डेवलपमेंट बैंक की बात करेंगे तो इस, इसकी स्थापना 1966 में हुई थी। हेडक्वार्टर आपको मनीला फिलीपींस में मिलेगा, और इसके प्रेसिडेंट का नाम क्या है? मसात्सुकु असाकावा। अच्छा, इसी से मिलता जुलता एक और क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा, ध्यान से सुनना। अभी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने साउथ अफ्रीका को 4.3 बिलियन डॉलर का कोविड 19 लोन की मंजूरी दे दी है। और ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा कोविड 19 के लिए उसने जितने भी लोन दिए हैं उसमें सबसे बड़ा लोन यही है जो दिया है साउथ अफ्रीका को। तो ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। बढ़ते हैं आगे।
फिर है हाल ही में पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन ने स्मार्ट ग्रिड टेक्नोलॉजी के लिए किस आईआईटी के साथ समझौता किया है? तो आंसर होगा आईआईटी कानपुर के साथ। तो अभी पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन ने आईआईटी कानपुर के साथ स्मार्ट ग्रिड टेक्नोलॉजी में ट्रेनिंग, रिसर्च और एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट के लिए समझौता किया है। अच्छा, आईआईटी कानपुर से और क्या पॉइंट याद आता है आपको? आपको याद आता होगा अभी आईआईटी कानपुर ने शुद्ध नाम से एक सैनिटाइजिंग डिवाइस बनाया था। उसके अलावा एक मोबाइल मास्टर जी नाम से टीचिंग सेटअप भी तैयार किया था इसने। बाकी आईआईएम कोझिकोड जो कि आपको केरल में मिलेगा, और अभी ये न्यूज में इसलिए था क्योंकि इसने कलाई पर पहने जाने वाले जो हैंड बैंड होते हैं वो बनाया था, जिसका नाम रखा था वैली बैंड, जो कि सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करने का काम करता है। उसके अलावा आईआईटी मद्रास की बात करेंगे तो ये काफी कारण से न्यूज में था, कुछ इंपॉर्टेंट मैं आपको बताता हूँ। एक तो इसने अभी एक प्रोग्रामिंग और डेटा साइंस में दुनिया का पहला ऑनलाइन बीएससी डिग्री कोर्स शुरू किया था। और इसके अलावा याद रखना अभी इसने एक पोर्टेबल अस्पताल भी बनाया है आईआईटी मद्रास ने, और उस पोर्टेबल अस्पताल का नाम क्या है? मेडिकैब। पोर्टेबल अस्पताल मतलब आप उसे एक जगह से दूसरे जगह पर आराम से शिफ्ट कर सकते हो, ये बताया था मैंने आप लोगों को। इसके अलावा जो अभी एचआरडी मंत्रालय ने, एचआरडी मंत्रालय हमने आज पहला ही प्रश्न पढ़ा, इसका वैसे तो नाम अब चेंज हो गया, क्या? शिक्षा मंत्रालय। तो मैं आपको बता रहा हूँ अभी एचआरडी मंत्रालय ने जो नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग जारी की थी उसमें ओवरऑल कैटेगरी में आईआईटी मद्रास टॉप पे रहा था। बाकी आईआईटी दिल्ली की बात करेंगे तो विश्व की सबसे सस्ती कोविड नाइन्टीन डायग्नोस्टिक किट जिसका नाम है कोरोश्योर, वो बनाई है इसने। एक कोपाल 19 एप्लीकेशन बनाया इसने, और एक प्रकृति नाम से डैशबोर्ड बनाया कोविड नाइन्टीन के प्रसार की भविष्यवाणी करने के लिए। उसके अलावा एन सेफ नाम से रीयूजेबल मास्क भी इसने बनाया था, तो ये भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में किस देश के लोगों को सबसे अधिक संख्या में ऑस्ट्रेलियाई नागरिकता प्रदान की गई? तो आंसर होगा भारत। तो ऑस्ट्रेलियाई आव्रजन और नागरिकता मंत्री ने हाल ही में घोषणा की है कि 2019-20 में ऑस्ट्रेलियाई नागरिक बनने वाले 2 लाख से अधिक लोगों में से लगभग अड़तीस हजार भारतीय थे और वे ऑस्ट्रेलियाई नागरिकता प्राप्त करने वाले सबसे बड़े अंतर्राष्ट्रीय समुदाय हैं। पिछले साल की तुलना में बात करेंगे तो यह आंकड़ा 60% तक बढ़ा है। पहले नंबर पे भारत, दूसरे नंबर पे यूके, तीसरे नंबर पे चाइना से और चौथे नंबर पे पाकिस्तान के लोग रहे। बढ़ते हैं आगे। फिर अगला प्रश्न है, ये ऑबिचुरीज वाला प्रश्न है, तो आपको बताना है परवेज खान का भी निधन हो गया, ये क्या थे? तो आंसर होगा एक्शन डायरेक्टर थे ये। तो बॉलीवुड के एक्शन डायरेक्टर थे ये परवेज खान, जिनका अभी निधन हो गया। काफ़ी सारी मूवीज में इन्होंने काम किया, जैसे कि जॉनी गद्दार, बुलेट राजा, अंधाधुन वगैरह में। अच्छा, इसके अलावा एक बॉलीवुड एक्ट्रेस हैं कुमकुम उनका नाम है, और उनका भी अभी निधन हो गया है, तो वो भी ध्यान रखना। अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की।
तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था the India way strategies for an uncertain world, ये जो बुक है ये किसने लिखी है? तो सही उत्तर होगा सुब्रमण्यम जयशंकर जी ने। तो आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और गाइस वीडियो को एंड करने से पहले एक बार चेक जरूर कर लीजिएगा, यहाँ पे लाइक का बटन होता है, आपने लाइक तो कर दिया है ना इसे, और लाइक करने के बाद इसे शेयर करना मत भूलिएगा अपने दोस्तों के साथ में, या कम से कम एक स्टडी ग्रुप में इसे शेयर जरूर कर देना प्लीज। तो गाइज इन सभी क्वेश्चंस का क्विज बना करके मैंने एप्लीकेशन पे अपलोड कर दिया है, तो अगर आपने वीडियो बिल्कुल ध्यान से देख लिया है तो वहां जाइए और इन सभी क्वेश्चंस का आप प्रैक्टिस लगा लीजिए, ताकि ये सारे क्वेश्चंस आपको अच्छी तरीके से याद हो जाए। और जो नए स्टूडेंट इसे पहली बार देख रहे हैं, आपको बता दूं कि क्विज में अब रैंकिंग फीचर भी ऐड हो चुका है, तो अगर आप कम समय में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन राइट करते हो तो आपका नाम आपके फोटो के साथ टॉप टेन स्टूडेंट्स में आपको दिखाई देगा। आपको ही नहीं, जितने भी लोग क्विज लगाएंगे उन सबको दिखाई देगा, कुछ इस तरीके से, ताकि आपको भी एक अंदर से Motivation मिल सके कि आपको भी यहां तक पहुंचना है, ताकि सब लोग आपको टॉप टेन में देख सकें। और वैसे भी आप तो आपके इन Current Affairs का रिवीजन करवाने के लिए मैं इसका ऑडियो भी तैयार कर रहा हूं, तो दिन में चार से पांच मिनट निकाल करके वो आप ऑडियो सुन लीजिए, ताकि आपका इन Current Affairs का फिर से रिवीजन हो जाए। क्योंकि आपको पता है चीजों को पढ़ना इंपॉर्टेंट है, लेकिन समय समय पर उनका रिवीजन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। रिवीजन नहीं करोगे तो वो सारी चीजें आप भूल जाओगे। तो आप ही के लिए मैं इसका रिवीजन ऑडियो तैयार कर रहा हूँ, तो उस ऑडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां जाकर के आप मुझे फॉलो कर लीजिए। और फॉलो करने के बाद में पास में जो बेल आइकन आएगा आप उसे जरूर दबा लेना, ताकि जब भी मैं ऑडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और एप्लीकेशन अगर अभी तक आपने डाउनलोड नहीं किए तो उसका लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा, वहीं पे आपको क्विज, वीडियो, पीडीएफ सब मिल जाएंगे। तो इस प्रश्न का उत्तर आता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करिए। चलिए अब मिलते हैं Current Affairs के रिवीजन वीडियो में। Thank you guys.